बड़ी खबर, भारत रत्न के ऐलान पर jayant chaudhary का भी बयान सामने आ गया है। बड़ी खबर आपको बता देते हैं, दिल जीत लिया, ये jayant chaudhary की तरफ से कहा गया है। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर, भारत रत्न का ऐलान हुआ है पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को लेकर, और ऐसे में jayant chaudhary की पहली प्रतिक्रिया सामने आ गई है। पंकज झा,
जी हाँ बिल्कुल, और ये राष्ट्रीय लोकदल की लंबे समय से मांग थी कि चौधरी चरण सिंह जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, jayant chaudhary के दादा हैं, उनको भारत रत्न दिया जाए। और जिस तरीके से ये कह सकते हैं संयोगी है कि जब भारतीय जनता पार्टी और rld के एक साथ आने की खबरें आ रही हैं, दोनों के बीच बहुत सारी चीज़ों पर बातचीत सहमति बन चुकी है, उस वक्त चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देने की मांग की जा रही है। और सिर्फ rld की तरफ से मांग नहीं की गई थी, अखिलेश यादव ने भी ये मांग की थी, इंडिया गठबंधन के कई साथियों ने मांग की थी। लेकिन जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बात की घोषणा की है, चौधरी jayant singh का भी इस पर जवाब आ गया है, तो एक मानकर चलिए कि अब दोनों के दिल भी मिले हैं, जैसा कह रहे हैं jayant chaudhary, और एक तरीके से NDA में एंट्री तय मानी जा रही है rld की इस बड़ी घोषणा के बाद।
तो पहले खबर आ रही थी कि दल मिलने वाले हैं और आप देखिए दिल जीत लिया, इस तरीके का ट्वीट jayant chaudhary ने किया। बाकायदा हैशटैग भारत रत्न लिखते हुए उनकी तरफ से ट्वीट किया गया। आपसे कुछ मिनटों पहले ही नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री की तरफ से जो ट्वीट किया गया था उसी पर रिस्पॉन्ड करते हुए jayant chaudhary ने लिखा है दिल जीत लिया। ये बड़ा ऐलान इस वक्त हुआ है। अब इसको लेकर सियासत भी शुरू हो गई है। जिस तरीके से हम देख रहे हैं आनंद, तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। कहा जा रहा है चूंकि 2024 का चुनाव है और आपको तमाम तरह के दलों की जरूरत है गठबंधन में शामिल होने के लिए, ऐसे में इसकी टाइमिंग पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, अगर आपको राजनीति करनी है तो आपको समाज का हित भी देखना पड़ता है, और ऐसे में अगर इन लोगों को भारत रत्न दिया गया तो कहीं ना कहीं इनकी जो भूमिका रही है देश को बनाने में, देश को मजबूत करने में, तो वो एक क्राइटेरिया जरूर रहा है। हाँ, ये ज़रूर है कि इस भारत रत्न के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और मोदी सरकार ने, बीजेपी ने मैसेज देने की कोशिश की है। और जब चुनाव का समय होता है तो सरकार की हर घोषणा पे उसको राजनीतिक चश्मे से देखा जाता है। हाँ, ये ज़रूर है कि आपने पीवी नरसिम्हा राव को दिया, आपने एमएस स्वामीनाथन को दिया, तो एक तरफ आपने उनको देकर साउथ से जो बीजेपी का, मोदी का जो कनेक्ट है, मोदी सरकार का, उसको बताने की कोशिश की। चौधरी चरण सिंह को देकर आपने एक अपने सहयोगी को और पुख्ता कर लिया, और साथ ही साथ लंबे समय से जो किसानों की मांग चली आ रही थी खासतौर से वेस्ट यूपी में, उसको भी आपने एड्रेस किया। एमएस स्वामीनाथन ने भी किसानों के लिए बहुत काम किया। कोई भी पार्टी रहे, आज भी वो दावा करती है, बार बार ये मांग करती है कि एमएस स्वामीनाथन कमेटी की जो रिपोर्ट थी एमएसपी को लेकर, जिसमें कहा गया था कि जो किसानों की लागत मूल्य है उसका औसत से आधे 50% से ज़्यादा एमएसपी होनी चाहिए, सरकारों को ये देनी चाहिए। तो कोई भी पार्टी इन जो तीन नाम है इनका विरोध नहीं कर सकती। हाँ, ये ज़रूर है कि आप उसको एक मोटिव दे सकते हो, क्योंकि सामने चुनाव इसलिए किया जा रहा है। एमएस स्वामीनाथन तमिलनाडु से आते हैं, इतने बड़े कृषि वैज्ञानिक रहे, फसलों की पैदावार बढ़ाने में उनकी बड़ी भूमिका रही है। साथ ही साथ उन्होंने जो ये कहा था कि जो गेहूँ और जो चावल की जो नई किस्में थी, वीट और पैडी किस्में थी, जिसके चलते पैदावार बढ़ी। पहले पैदावार ही कम होती थी, आपको याद होगा सूखा पड़ा था, लोग अन्न के लिए तरस रहे थे। तो उसके बाद एमएस स्वामीनाथन जो हरित क्रांति एक लेकर आए, तो उनको हरित क्रांति के जनक माना जाता है।
जी
तो उनको अगर दिया गया तो आपने एक तरफ तमिलनाडु के साउथ के वोटर्स को भी मैसेज दिया, दूसरी तरफ किसानों को भी आपने मैसेज दिया, चौधरी चरण सिंह को आपने दिया, तो एक बड़े किसान नेता को आपने उनका जो योगदान रहा है उसके लिए उनको सम्मानित किया। दूसरी तरफ आपने वेस्ट यूपी समेत पूरे यूपी और किसान समुदाय को एक मैसेज देने की कोशिश की। इसी तरह पीवी नरसिम्हा राव को देकर भी आपने एक ऐसे पूर्व प्रधानमंत्री को दिया है जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं, कांग्रेस की तरफ।
जी आनंद, एक बहुत बड़ा फैसला है सरकार का। पीवी नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह और एमएस स्वामीनाथन को भारत रत्न दिए जाने का फैसला लिया गया है। और इस बीच jayant chaudhary की प्रतिक्रिया भी सामने आ गई है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, और बता दें आपको, पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दिए जाने का फैसला लिया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने तस्वीर शेयर करके लिखा कि उनके अतुल्य योगदान को ये समर्पित है, किसान कल्याण को उनका पूरा जीवन समर्पित रहा, किसानों के लिए उन्होंने पूरा जीवन लगा दिया। ये प्रधानमंत्री मोदी ने सोशल मीडिया पर लिखा, उनकी तस्वीर जारी करते हुए कि अतुल्य योगदान रहा, किसानों के अधिकार के लिए, उनके कल्याण के लिए उन्होंने पूरा जीवन समर्पित कर दिया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हों या देश के गृह मंत्री, यहां तक कि एक विधायक के रूप में भी उन्होंने राष्ट्र निर्माण की गति दी है। और ये प्रधानमंत्री के शब्द रहे सोशल मीडिया पर। तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।
तो सरकार का यह बड़ा फैसला और तीन बड़े भारत के चर्चित ऐतिहासिक राजनीतिक चेहरों को यह सम्मान दिया गया है। चौधरी चरण सिंह पूर्व प्रधानमंत्री, पीवी नरसिम्हा राव पूर्व प्रधानमंत्री और साथ ही एमएस स्वामीनाथन जो हरित क्रांति के, कृषि क्रांति के जनक रहे हैं भारत में, इन सभी को भारत के सर्वोच्च सम्मान से, सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा गया है। और अपने आप में अलग अलग प्रतिक्रियाएं इस पर आ रही हैं। एक तरफ कई दलों ने, कई राजनीतिक हस्तियों ने इसका स्वागत किया, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस ने इसके समय को लेकर भी प्रश्न उठाए हैं, चुनावों से जोड़कर भी इस पर टिप्पणी की जा रही है। लेकिन फिलहाल सरकार का यह अहम फैसला, और इसके पहले आपको याद होगा लालकृष्ण आडवाणी को लेकर भी भारत रत्न सम्मान का ऐलान किया गया था। और अब ये तीन नाम, तीन महत्वपूर्ण नाम। सबसे बड़ी बात यह है कि जो पीवी नरसिम्हा राव हैं वो कांग्रेस के प्रधानमंत्री थे, लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार ने उन्हें भारत रत्न सम्मान दिया है। और ये ट्वीट प्रधानमंत्री का जो हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए क्या कहा है प्रधानमंत्री ने एक्स पर ट्वीट करते हुए, ये बात लिखते हुए, हमारी सरकार का यह सौभाग्य है कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है। यह सम्मान देश के लिए उनके अतुलनीय योगदान को समर्पित है। उन्होंने किसान के अधिकार और उनके कल्याण के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हों या देश के गृह मंत्री, यहां तक कि एक विधायक के रूप में भी उन्होंने हमेशा राष्ट्र निर्माण को गति प्रदान की। वे आपातकाल के विरोधों में भी डटकर खड़े रहे। हमारे किसान भाई बहनों के लिए उनका समर्पण भाव और इमरजेंसी के दौरान लोकतंत्र के लिए उनकी प्रतिबद्धता पूरे देश को प्रेरित करने वाली है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चौधरी चरण सिंह को लेकर ये बात कही है और साफ तौर पर उन्होंने उनके राजनीतिक जीवन के अलग अलग चरणों को भी इस ट्वीट में रेखांकित किया है। हमारे साथ आनंद प्रकाश, पंकज झा, कुमार विक्रांत इस वक्त जुड़े हुए हैं। सबसे पहले पंकज झा के पास चलेंगे। पंकज झा, अगर चौधरी चरण सिंह की बात करें तो उनकी अलग अलग भूमिकाओं को राजनीति में, देश की राजनीति में, देश के आंदोलनों में इसको प्रधानमंत्री ने रेखांकित किया है। एक तरफ वो उनके पदों पर रहते हुए काम की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ एक आंदोलनकारी के रूप में भी बात कर रहे हैं और किसान नेता के रूप में भी उनका जिक्र करते नजर आ रहे हैं।
देखिए, देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जो सबसे बड़ी छवि रही है, प्रधानमंत्री से लेकर यूपी के मुख्यमंत्री तमाम पदों पर रहे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी छवि एक किसान नेता के तौर पर रही है। जहां कहीं भी देश में किसान मूवमेंट होता है, हर जगह चौधरी चरण सिंह की बात आती है, खासतौर से हिंदी पट्टी में अगर हम देखें। और इसी लंबे समय से तमाम राजनीतिक पार्टियां, चाहे वो इंडिया गठबंधन के साथी दल ही हों या फिर जो चौधरी चरण सिंह के जो उनके विरासत में मिली चौधरी अजीत सिंह और jayant chaudhary की पार्टी राष्ट्रीय लोकदल, वो चौधरी चरण सिंह के नाम पर भारत रत्न देने की मांग कर रहे थे। ये।
और उन्होंने पूरी ज़िंदगी अपनी लगा दी थी गरीब किसान को खुशहाली के रास्ते पर लाने के लिए।
सर, उत्तराखंड के हल्द्वानी घटना को लेकर क्या कुछ कहेंगे?
बीजेपी क्या न करा दे।
तो अखिलेश यादव को आप सुन रहे थे, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री। और कुल मिलाकर ये तीन बड़े नाम चौधरी चरण सिंह, पीवी नरसिम्हा राव और एमएस स्वामीनाथन, भारत रत्न से इन्हें नवाजा जाएगा, सम्मानित किया जाएगा। आनंद प्रकाश पांडे भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आनंद, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब ऑपोजिशन की तरफ से किसानों की नाराजगी की बात जोर शोर से की जा रही है, यह चुनावी साल है, 2024 का चुनावी वर्ष है, और ऐसे में यह फैसला।
चौधरी चरण सिंह जी के लिए मांग समाजवादियों ने भी की थी, अभी कुछ दिन पहले आपको याद होगा। और जितने लोगों को भी भारत रत्न मिला है मैं उनको बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं।
सर, जयंत जी से कोई बात हुई है आपकी?
इधर बात नहीं हुई है और जो बातें हो रही हैं वो सब अखबारों में छप रही हैं, तो आप ही के माध्यम से हम लोग जानकारी पा रहे हैं। इसे जितने भी किसान नेता और जितने भी दलों ने जो समय समय पर मांग की थी उन सबको बधाई और धन्यवाद, जिनकी के परिणाम आज दिखाई दे रहा है कि देश के पूर्व में रहे प्रधानमंत्री, किसान नेता, और उन्होंने पूरी ज़िंदगी अपनी लगा दी थी गरीब किसान को खुशहाली के रास्ते पर लाने के लिए।
सर, उत्तराखंड के हल्द्वानी घटना को लेकर क्या कुछ कहेंगे?
बीजेपी क्या न करा दे।